Hello friends, इनका All Rounder Technical में आपका स्वागत। फ्रेंड्स चलिए इस video में बात करने वाले हैं kotak mahindra bank में zero balance account kaise open कर सकते हैं। इस video में कंप्लीट बताएंगे और आपको दिखाएंगे कि फ्रेंड्स आप भी कैसे घर बैठे अपना zero balance bank account खोल सकते हैं और फिजिकल debit card और जो भी उसका डॉक्यूमेंटेशन होता है वो मंगा सकते हैं। फ्रेंड्स उसके लिए क्या चार्ज पे करना होता है हर एक चीज़ बताएंगे फ्रेंड्स। तो इस video को कंप्लीट देखिएगा, video हो सकता है थोड़ा लंबा हो बट आपको हंड्रेड परसेंट complete information देंगे और आप घर बैठे एक saving account open कर पाएंगे फ्रेंड्स। तो आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप डायरेक्ट वहां से डाउनलोड कर लेंगे। तो सिंपली आपको इंस्टॉल पर क्लिक कर देना है, एप्लीकेशन इंस्टॉल हो जाएगा। आपको ज़्यादा प्रॉब्लम हो रहा है तो आप डायरेक्ट लिंक से आप ज्वाइन कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं, आप प्ले स्टोर पर ले आएगा और ये एप्लीकेशन आप इंस्टॉल कर पाएंगे फ्रेंड्स। तो सिंपली एप्लीकेशन इंस्टॉल हो रहा है, इंस्टॉल फाइनली फ्रेंड्स देख सकते हैं आपने, हमने एप्लीकेशन इंस्टॉल कर लिया। इंस्टॉल करने के बाद सिंपली आपको open करना है। open कर लेने के बाद आपको कुछ इस प्रकार से इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। यहाँ आपको परमिशन अलाउ कर देना है। अलाउ करने के बाद थोड़ा देर वेट करना है, आपको नेक्स्ट इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। तो फाइनली इस प्रकार से इंटरफेस देखने को मिल जाएगा फ्रेंड्स। यहाँ पर आप एक एग्जिस्टिंग कस्टमर यानी आप अगर कस्टमर है इसका kotak mahindra bank का, तो आप सिंपली इस पर लॉगिन पर क्लिक करेंगे तो आपको इस प्रकार से लॉगिन का ऑप्शन आ जाएगा, आप लॉगिन कर सकते हैं। नहीं तो आपको सिंपली क्या करना है, अगर न्यू account open करना है तो यहाँ पर नॉट अ कोटक कस्टमर, इसके बाद लेट्स बिगिन पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको नेक्स्ट ऑप्शन इस प्रकार से देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आपको kotak eight double one saving account, यहाँ पर credit card, होम लोन और म्यूचुअल फंड, इस तरह से आपको अप्लाई करने का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो सिंपली क्या करना है, kotak double eight double one saving account पर क्लिक करना है और अप्लाई पर अप्लाई नाउ पर क्लिक कर देना है। क्लिक करेंगे तो आपको एक ब्राउज़र में रीडायरेक्ट कर दिया जाएगा। सिंपली आपको यहाँ पर मोबाइल नंबर और जीमेल और एक पिन कोड आपको डाल देना है। तो फाइनली आपको ये डिटेल डाल देना है फ्रेंड्स। उसके बाद आपको नेक्स्ट open नाउ पर क्लिक कर देना है। तो चलिए हम डालकर और open नाउ पर क्लिक करके नेक्स्ट इंटरफेस पर ले चलते हैं आपको। फाइनली हमने अपना पिन कोड और जीमेल और मोबाइल नंबर एंटर कर दिया। उसके बाद open नाउ पर क्लिक कर देते हैं। क्लिक करने के बाद थोड़ा सा ये रिफ्रेश ले लेगा, उसके बाद ये नेक्स्ट पेज पर रीडायरेक्ट कर दिया जाएगा। यहाँ पर welcome, please provide your PAN detail, तो आपको पैन कार्ड और आधार कार्ड का नंबर एंटर कर देना है। आधार और पैन नंबर डालने के बाद आपको सिंपली क्या करना है, इस पर आपको टिक मार्क कर देना है। I voluntary give my consent kotak mahindra bank और open एन account, इस तरह से आपका। उसके बाद यहाँ प्रोसीड टू वेरीफाई पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद नेक्स्ट इंटरफेस आपको आपका पेन पर जो नाम है वो देखने को मिल जाएगा, देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर प्रोसीड पर क्लिक करेंगे, नेक्स्ट इंटरफेस पर चले जाएंगे।
फाइनली आपके मोबाइल पर आधार वेरीफाई और आधार ओटीपी, जो आप आधार में जो नंबर एंटर रहेगा उस नंबर पर आपको एक ओटीपी भेजा जाएगा, उस ओटीपी को यहाँ पर डाल देना है। तो चलिए हम एंटर कर देते हैं। फाइनली यहाँ पर देख सकते हैं ओटीपी एंटर करने के बाद नेक्स्ट इंटरफेस आपको देखने को मिल जाएगा कुछ इस प्रकार से। आपका डिटेल फेच हो जाएगा और यहाँ पर यहाँ पर ये your E K Y C request आपका मैसेज आ जाएगा और यहाँ पर आपको कुछ डिटेल डालना होगा। तो चलिए इस डिटेल को आपको एंटर करके बताते हैं। यहाँ पर सेलेक्ट ऑक्यूपेशन, इसमें आपको क्लिक कर देना है कि आप क्या है, प्राइवेट सेक्टर है, पब्लिक सेक्टर है, सेल्फ एम्प्लॉय है या फार्मर है या स्टूडेंट है। तो यहाँ पर फर्स्ट में ही आपको एक स्टूडेंट का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, तो स्टूडेंट पर क्लिक कर देंगे। मेजर सोर्स ऑफ इनकम, आपका इनकम ऑफ सोर्स क्या है, तो फैमिली इनकम, इन्वेस्टमेंट इनकम, यही दो, तो फैमिली इनकम पे ही आपको क्लिक कर लेना है। और यहाँ पर सेलेक्ट ईयरली इनकम पर आपको क्लिक करना है, लेस देन टू लाख, जीरो से लेकर टू लाख का इस तरह का आपको ऑप्शन यहाँ पर देखने को मिल रहा है, लेस देन टू लाख। उसके बाद यहाँ पर आपका मैरिटल स्टेटस क्या है, तो सिंगल है, मैरिड है, आपको सिंगल मैरिड में से जो भी है वो चुन लेना है। तो हम सिंगल है तो सिंगल चूज लिए कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर फादर नाम डाल देना है। उसके बाद यहाँ पर देखने को मिल रहा होगा इंटर मदर्स नेम, मदर्स या मेडन नेम। तो सिंपली यहाँ पर अब माँ का नाम लिख देना है, जो भी आपका मदर्स नेम है वो लिख देना है, कोई दिक्कत नहीं होगा। मेडन नेम का मतलब होता है फ्रेंड है कि जो शादी के पहले जो नाम था उस वो हो गया मेडन नेम। यहाँ पर आप सिंपली मदर्स नेम फुल फुल लिख देंगे, कोई दिक्कत नहीं होगा। प्रोसीड पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर आ रहा होगा फ्रेंड्स, यहाँ पर योर करेंट एड्रेस, अगर कम्युनिकेशन एड्रेस और meeting address for full K Y C या सम अस कम्युनिकेशन एड्रेस अगर सेम है तो आपको सिंपली इस पर क्लिक कर देना है, नहीं तो आपको इसको फिल कर लेना है। यहाँ पर flat number, house number, land line one और लाइन टू, लैंडमार्क और पिन कोड यहाँ पर एंटर कर लेना है। यहाँ पर उसके बाद आपको सिंपली इस पर चेकआउट कर देना है अगर सेम है तो। मेरा सेम है तो यही प्रोसीड पर क्लिक कर देंगे। उसके बाद प्रोसीड पर जैसे ही क्लिक करेंगे आपको एड नॉमिनी नेम आ जाएगा। यहाँ पर आप अगर चाहते हैं कि do you do it later पर क्लिक करके आप बाद में भी ऐड कर सकते हैं, हम अभी ही ऐड कर लेते हैं फ्रेंड्स। तो सिंपली ऐड नॉमिनी नेम पर क्लिक करेंगे, ऐड नॉमिनी नाउ पर क्लिक करेंगे। उसके बाद आपको न्यू इंटरफेस ओपन हो जाएगा। यहाँ पर नॉमिनी का फुल नेम लिखना है, रिलेशन लिखना है उसका और नॉमिनी का डेट ऑफ बर्थ लिखना है। उसके बाद नॉमिनी का एड्रेस लिख देना है। अगर नॉमिनी का भी सेम एड्रेस है तो इस पर आपको क्लिक कर देंगे तो वो एड्रेस फिल हो जाएगा।
अगर नॉमिनी का एड्रेस सेम है तो आपको यहाँ पर टिक मार्क कर देना है, नहीं तो आपको फिल कर देना है। उसके बाद प्रोसीड पर क्लिक कर देना है। चलिए हम क्लिक करके दिखाते हैं आपको नेक्स्ट इंटरफेस। जैसे ही प्रोसीड करेंगे आपको इस प्रकार के आपको जस्ट आप फ्यू सेल्फ डिक्लेरेशन आपको इसको अलाउ कर देना है। उसके बाद simply proceed to M PIN पर क्लिक कर देना है। थोड़ा देर वेट करना है, नेक्स्ट पेज आपको दिखाते हैं फ्रेंड्स। एम पिन सेलेक्ट कर लेना है। इस तरह से आपका एम पिन सक्सेसफुली क्रिएट हो जाएगा। एम पिन सेट आपको छः अंक का एम पिन सेट कर देना है। आपका वर्चुअल debit card कुछ इस प्रकार से देखने को मिल जाएगा। आपको अगर physical get physical debit card चाहिए तो आपको इसको इनेबल कर देना है। इसके लिए आपको ईयरली चार्ज आपको दो सौ निन्यानवे रुपया लगेगा, आपका अकाउंट से कट हो जाएगा। अगर आप डोमेस्टिक ऑनलाइन ट्रांजैक्शन करते हैं तो आपको इस पर इनेबल कर देना है। अगर इंटरनेशनली ऑनलाइन ट्रांजैक्शन करते हैं तो इसको भी इनेबल कर देगा। उसके बाद आपका जो पेमेंट है वो दो सौ निन्यानवे रुपया ईयरली लगेगा। यहाँ पर सब कुछ इनेबल कर देना है। उसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर देख सकते हैं, जैसे ही कार्ड चेंज करेंगे आपको इस तरह का कार्ड मिलेगा तो आपका चार्ज हो जाएगा पाँच सौ चौंतीस रुपया ईयरली। तो सिंपली हमको सिंपल कार्ड रखना है। तो सिंपली यहाँ पर आपको इस तरह से सब सेलेक्ट कर लेना है। करने के बाद आपको कंफर्म पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर कंफर्म का ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा। आपका ईयरली पे ये होगा जो अगर इसमें कह रहा है make your debit card pin same as M PIN, अगर एम पिन जो आपने सेट किया है वही अगर आपका debit card का पिन रहेगा तो आपको यस कर देना है, नहीं तो नो सेट और न्यू पिन पर क्लिक कर देना है। तो हम सेम रखेंगे इसलिए यस कर देंगे। अगर आपको चेंज करना है तो चेंज कर सकते हैं और उसके बाद नेक्स्ट इंटरफेस आपको दिखा देते हैं। तो फाइनली मेरा सेट हो गया और उसके बाद के वाई सी का ऑप्शन आ जाएगा, आपका जो भी अकाउंट नंबर और यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा, आपका यहाँ पर मैसेज भी इस तरह से आ जाएगा। उसके बाद कंप्लीट फुल के आई सी का डिटेल देखने को मिल जाएगा। आपको यहाँ पर कार्ड इस तरह से वर्चुअल देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर शो सी सी बी पर करेगा। उसके बाद आपको यहाँ पर दो के वाई सी का ऑप्शन देखेगा, एक कंप्लीट फुल के वाई सी, उसके बाद आपको एक नीचे। और फ्रेंड्स अगर आप 180 दिन के अंदर अगर इसका के वाई सी नहीं करेंगे तो आपका जो एडवाइस टू ब्लॉक आपका सब ट्रांजैक्शन ब्लॉक कर दिया जाए। यहाँ full K Y C must be completed within 180 day. तो आपको 180 दिन के अंदर आपको के वाई सी कंप्लीट कर लेना है। तो चलिए हम अपना के वाई सी कंप्लीट कर रहे हैं। यहाँ पर एक बता दिया गया है कि आपको 180 दिन के पहले ही आपको जो भी के वाई सी है कंप्लीट कर लेना है और अकाउंट को फुल्ली एक्टिव कर लेना है।
तो सिंपली आपको कंप्लीट केवाईसी पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको नेक्स्ट इंटरफेस इस प्रकार से आपको देखने को मिल जाएगा, जहां पर आपको complete your KYC with in video call video verification. यहाँ पर आपको ओरिजिनल पैन कार्ड अपलोड करना है, उसके बाद एक सेल्फी लेना है, उसके बाद आपको एक सिग्नेचर ऑन विथ पेपर, आपको एक तरह से एक पेपर ले लेना है, इस पर आपको सिग्नेचर करके उसके बाद उसको फ़ोटो खींच के अपलोड कर लेना है। यहाँ पर प्रोसीड टू वेरीफाई पर क्लिक करें। कम्युनिकेशन एड्रेस जहाँ पर all letter, debit card and other document will be send, तो आपको ये एड्रेस सेंड कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर प्रोसीड विथ आधार एड्रेस पर क्लिक कर लेना है। यहाँ पर एम I T C पर जो लिखा गया आप रीड भी कर सकते हैं, नहीं तो आपको यह डिक्लेरेशन को सेलेक्ट करना है और एग्री टू प्रोसीड पर क्लिक करना है। यहाँ पर अलाउ कर देना है, आपको कंटिन्यू कर देना है, लोकेशन को आपको अलाउ कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आपको ऑप्शन आ जाएगा ओरिजिनल पैन कार्ड आपको अपलोड करना है, नहीं तो आपको दिक्कत हो सकता है। यहाँ पर अपना सेल जो भी आप पिक्चर अपलोड करेंगे यहाँ पर देख सकते हैं, place in it on the white paper on good light. यहाँ पर मतलब वाइट बैकग्राउंड होना चाहिए या किसी एक प्रकार का बैकग्राउंड होना चाहिए। उसके बाद वैसे ही signature on clear with paper with a blue pen, आपको ब्लू पेन से ही आपको सिग्नेचर करना है, ब्लैक या कोई और पेन नहीं।
डॉक्यूमेंट अपलोड करके प्रोसीड पर क्लिक कीजिएगा तो वैसे ही बैंक का एजेंट जुड़ जाएगा, जो भी केवाईसी करने वाला एजेंट होगा। उसके बाद आपको यहाँ पर केवाईसी कंप्लीट का ऐसा इस तरह से ऑप्शन आ जाएगा। उसके बाद जैसे ही अलाउ कीजिएगा आपका वीडियो कॉल स्टार्ट हो जाएगा और आपका केवाईसी कंप्लीट हो जाएगा। वहाँ पर एजेंट जुड़ जाएगा, आपको उससे कुछ क्वेश्चन पूछेगा और आपका पैन कार्ड सिग्नेचर इस तरह से देखेगा। तो इस तरह से आपको दिखा देना है, ओरिजिनल पैन कार्ड रखना है, डॉक्यूमेंट, और आपका केवाईसी कंप्लीट हो जाएगा। यहाँ पर एग्जिस्टिंग कस्टमर पर क्लिक करके आपको लॉगिन कर लेना है, मोबाइल नंबर डालकर। उसके बाद आप लॉगिन हो जाएंगे। तो आपको उस पर नेक्स्ट वीडियो में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन देंगे फ्रेंड्स। तो वीडियो कैसा लगा हो आप कमेंट सेक्शन में बताइएगा, कोई प्रॉब्लम हो तो वो भी कमेंट सेक्शन में बताइएगा। और वीडियो से थोड़ा भी हेल्प हुआ तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं ऐसे ही न्यू वीडियो में। Thank you for watching my video. जय हिंद, जय भारत फ्रेंड्स।